हाँ जी, अभी हमने पढ़ना है not operation. Not operation की फर्स्ट हेडिंग आपकी आएगी सर्किट की। तो आप अभी देखेंगे कि एक लैंप लगाएंगे is connected to a battery के साथ, विद अ स्विच भी लगेगा, और ये दोनों पैरेलल होंगे। कौन कौन? लैंप और स्विच। आप देख रहे हैं कि लैंप को बैटरी से कनेक्ट किया है और एक स्विच भी साथ लगाया है, तो लैंप और स्विच दोनों पैरेलल हैं। तो अब ये बैटरी से जो करंट जाएगा ना, तो उसके पास दो रास्ते हैं, एक ये वाला रास्ता है और एक लैंप के अंदर से पास होने का रास्ता है। तो अब इसमें आप देखिए, अगर ये रास्ता बंद है यानी ये स्विच ओपन है, यहाँ से करंट फ्लो नहीं करेगा, तो फिर करंट फ्लो करेगा लैंप के अंदर से, तो लैंप ग्लो करेगा, इसकी लाइट ऑन हो जाएगी। और सेकंड स्टेट ये है कि ये स्विच क्लोज्ड है। क्लोज का मतलब है कि ये करंट इधर से फ्लो कर जाए। देखें, जब करंट इधर से फ्लो कर गया ना, तो करंट ऊपर नहीं जाएगा। उसकी वजह ये कि ये जो लैंप है ना, उसकी रेजिस्टेंस होती है, तो करंट को उधर से रेजिस्टेंस मिलती है, उसके पास एक और ऑल्टरनेटिव रास्ता है, तो वो इस पाथ से फ्लो कर जाएगा, तो लैंप ऑन नहीं होगा। तो यही लिखा है, व्हेन स्विच ओपन है, current will pass through lamp and it will glow, lamp glow कर जाएगा। और when switch is closed, no current will pass through lamp, lamp में फिर करंट नहीं जाएगा, due to large resistance of its filament. Lamp के अंदर जो फिलामेंट है उसकी रेजिस्टेंस हाई होती है, and it will not glow, ये ऑन नहीं होगा। तो सेकंड हेडिंग आप देंगे states, states of the circuit. States के लिए ये आप टेबल बना देंगे। इस टेबल में एस फॉर स्विच अगर ओपन होगा तो आपको पता है ये ओपन होगा तो फिर करंट लैंप में जाएगा, लैंप ऑन हो जाएगा। एक आ गई इसकी स्टेट। और दूसरी स्टेट क्या है, जब लैंप ये स्विच क्लोज होगा, स्विच क्लोज होगा तो इधर करंट पास हो जाएगा, उधर करंट नहीं जाएगा लैंप में, तो लैंप फिर ऑफ रहेगा। तो स्टेट्स के अंदर आप सिर्फ दो ही स्टेट है इसकी और टेबल बना देंगे। हाँ जी, तीसरे नंबर पे जो हेडिंग आपकी आएगी रिप्रेजेंटेशन आएगी, रिप्रेजेंटेशन ऑफ not operation. तो लिखा है not operation is represented by a line या बार, ये दो चीज़ें एक ही होती है ना, लाइन या बार, ओवर द सिंबल, जैसे x इक्वल्स ए बार, तो इसको ए बार ऊपर है ना, तो इसको एंड इज रेड एज, इसको पढ़ेंगे ऐसे x इक्वल्स ए नॉट. देखिए ना, ये नॉट के लिए ए के ऊपर बार लगा दिया, यानी एक लाइन लगा दी हुई है। अगर आप चाहें तो ये लाइन भी साथ लिख दीजिएगा। It means not operation changes the state of the Boolean variable. ये जब बार लगी है ना, इसका मतलब है चेंज कर दें।
यानी ये टेबल में अभी देख लेते हैं हम। और अब फोर्थ हेडिंग आप ट्रूथ टेबल लिख दें। देखिए ट्रूथ टेबल कैसे बनाते हैं। स्विच को आपने ए से रिप्रेजेंट किया, यानी ये वेरिएबल है, तो ये ओपन के लिए हमने पहले भी देखा है ज़ीरो यूज़ करेंगे और क्लोज्ड के लिए वन। तो ये स्विच की सिर्फ दो स्टेट्स हैं। तो अब देखें आपने आउटपुट एक्स कैसे फाइंड करनी है। एक्स का लिखा है ए नॉट, यानी जो आउटपुट है ना वो ए नॉट, यानी ए ना आए, जो भी है ए, ए में ज़ीरो है, ज़ीरो ना आए तो फिर वन आएगा, यानी उसका ऑपोजिट आएगा। तो वन है तो आउटपुट उसकी ज़ीरो आएगी। तो ये इतना छोटा सा ट्रूथ टेबल है इसका। अब फिफ्थ नंबर पे आपने हेडिंग लिखनी not gate. अब ये not gate क्या है, ये आपने पहले पढ़ चुके हैं, ये सर्किट्स होते हैं, ठीक है। The electronic circuit which implements not operation is known as not gate. और not gate की symbol, symbol of not gate is ये वाली सिंबल है। तो सिंबल कैसे बनाएंगे, बिल्कुल सिंपल है। ये आप इस तरह ट्रायंगल बनाइए, ट्रायंगल के एंड पे एक स्मॉल सर्कल बनाना है। ये स्मॉल सर्कल not operation को शो कर रहा है। यानी अब देखें ये गेट जो है ना, ये सर्किट, इसका इधर से हमें पता चल रहा है इनपुट, इनपुट सिर्फ एक है, ए है, और आउटपुट भी एक ही है, x is equal to A bar है। तो ये इसी के साथ ही है, it has only one input and one output terminal, एक इनपुट एक output. Not gate works in such a way that if its input is zero, यानी अगर इधर ज़ीरो होगा ना ए की वैल्यू, देन आउटपुट उसकी आएगी वन। सिमिलरली इफ इनपुट, अगर इसका इनपुट यानी ए की वैल्यू वन होगी, देन आउटपुट उसकी क्या, क्या आएगी, ज़ीरो। और ये वाली जो थ्री लाइंस हैं ये इस डायग्राम के बाद में आप लिखेंगे, पहले ये इधर इसकी सिंबल जो है ना ये बना देंगे। हाँ जी, अब लास्ट हेडिंग आप लिखेंगे फंक्शन ऑफ not gate, यानी पूरी हेडिंग मैं तो जस्ट आपको हिंट दे रहा हूँ ना। फंक्शन ऑफ not gate, इसका क्या फंक्शन है, तो not gate performs the basic logical function, उसका नाम है इन्वर्जन या फिर कॉम्प्लीमेंटेशन। तो इन्वर्जन कॉम्प्लीमेंटेशन का मतलब है इन्वर्ट करता है, यानी ज़ीरो से वन बना देता है और वन से ज़ीरो बना देता है। ये इन्वर्जन और कॉम्प्लीमेंटेशन का यही मतलब है, यानी ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट वन है और वन का कॉम्प्लीमेंट है ज़ीरो। तो फिर not gate is also called inverter, तो इन्वर्टर भी इसे कहते हैं क्योंकि ये इन्वर्ट करता है। तो इस तरह ये not gate का टॉपिक कंप्लीट हो गया आपका। Thank you.